दो खषक हईलो गैसा वेलकम टो ओर चैनल सो गाईस अफ्पी बंदे तो इसको ईपग्रेड करेंगे नहीं तो फink वन आप ग्रीड कर भिएगा इसको बटघा इस लेवलवर उह सेब्ड तक तो कोई खास ही अप्ग्रेड करेंगा तो मैं तो कहूंगा कि अगर आप अप्ग्रेड करो भी यह तो लेवल फोर तक ही करना तो गैज मतलब इसका बेनिफिट और गैज डिस अड्वांटेज क्या है लेवल वन पे तो गैज बैसक से आप जो लेवल टू पर ही जाना क्य तो फिर भी भी गैज पीतनी ओपी चलते हैं क्या ही बोले तो अभी इसका फियर रिव्यू देख सकते हो तो गैज मतलब बेसक से डावल डिलोड अभी गैज इसका अट्रिब्यूट है सिंगल डेमें सिंगल रेट ओफ फायर एंड डावल रिलोड माइनस तो इस रिलोड इतना जादे दिखा रहा भी तो डबल है ना इसलिए तो देखिए थोड़ा सब्सक्राइग करोंगे ना सब्सक्राइब तो देखां तो दोड़ पर आएगे मतलब क्या ही बोले गाइस ओपी है तो निकालना है तो निकाल लो गाइस बट गाइस यही एक ही लेवल टू या थ्री का तो अपग्रेड करना ही पड़ेगा आपको और गाइस अगर आप इसको पोकर ही बनाना चाहते ह सब्सक्राइब तो देख सकते हो कितना रिलोड माइनस है यहां पर देखी गाइस मतलब इतना रिलोड का टाम लग गया है बड़े इस क्या ही ओपी हैड लग रहे है तो आइस मैं तो कहता हूं निकाल लो बात में कभी भी आपग्रेड कर लेना थार्टे का एड्रोप ले लीटोप लगाल में कैसे तो लोपी है का मतलब क्या है वोली सरजीट इस एंपिफोट यह बारे में पारी में तो बस इस वीडियो के अंदर इतना ही बताना अगर आगर आप लेवल वन का ही रखते हो इसको लेवल तो का भी नहीं रखते हो तो भी घज ओप भी ही चलती है तो एमपी 40 में कोई कमीच नहीं है तो उसके बाद आप जो बैल नोटिक्रिशन को भी ओल पर सेट कर देना तो इतनी लोंग रेंज में भी आपका 57 का हैड़ पकेट लेती क्योंकि इसके रेंज माइनस नहीं है तो मिलते हैं नेक्स वीडम तब तके लिए टाड़ आप आए गाइस एंड गाइस कमेंट करना कि आपको यह एंपी फोर्टी कैसे लेगी ओके गाइस आपको यह एंपी फोर्टी कैसे लेगी ओके गाइस